सिर्फ सब्सक्राइब करने से कुछ नहीं होता, इस घंटे को दबाएं मेरे नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका my help care YouTube channel पे। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी Windows के ड्राइवर्स को कैसे uninstall कर सकते हैं अपने कंप्यूटर system से। जनरली देखा यह जाता है कि लोगों के पास जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल रहते हैं उसे uninstall करने के लिए वो कंट्रोल पैनल में जाते हैं और वहाँ पे uninstall के जो टर्म बनाया हुआ है वहाँ पे जाके उसे आसानी से uninstall कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे कहीं भी आपको ड्राइवर्स को uninstall करने का ऑप्शन नहीं मिलता है, यहाँ तक कि आपको ड्राइवर्स दिखते भी नहीं है। तो इसके लिए दोस्तों आपको डिवाइस मैनेजर में जाना पड़ेगा। अब डिवाइस मैनेजर में जाने का बहुत सा तरीका है, जिस तरीका से आप जाना चाहते हैं जा सकते हैं, या तो सर्च करके जाइए या फिर सिंपली मैं जो प्रोसेस अपना रहा हूँ उस तरीका से वहाँ पे पहुँच जाइए। तो आपको माई कंप्यूटर पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टीज़ पे जाना है। प्रॉपर्टीज़ पे जैसे ही जाएंगे तो आपको यहाँ पे डिवाइस मैनेजर दिख जाएगा। तो डिवाइस मैनेजर पर आपको डबल क्लिक करना है। जैसे ही डबल क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे जितने सारे आपके कंप्यूटर system में Driver से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। तो यहीं से दोस्तों आप किसी भी ड्राइवर्स को uninstall कर सकते हैं, उसे अपडेट भी कर सकते हैं और कुछ सेटिंग है वो भी यहाँ से कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने audio input and output tools पे डबल क्लिक किया तो यहाँ पे तीन चार चीज़ें यहाँ पे निकल के आ रही है। उसके बाद यहाँ पे ब्लूटूथ पे क्लिक किया तो उसके जो ड्राइवर्स हैं उस तरह की चीज़ें यहाँ पे निकल के आ रही है और भी सारी चीज़ें यहाँ पे दिख रही है दोस्तों। तो जिसे uninstall करना है उस पर आपको डबल क्लिक करना पड़ेगा। जैसे हेडसेट माइक पर मान लीजिए कि मैंने इसे uninstall करना चाहा है तो इस पर डबल क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से एक पॉपअप विंडो ओपन होगा और यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग्स भी मिल जाएंगे जिसमें आपको ड्राइवर्स भी दिखेगा। तो ड्राइवर्स पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन इससे रिलेटेड मिल जाएंगे, जैसे कि आप Driver का डिटेल्स चेक कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने ड्राइवर्स को अपडेट भी कर सकते हैं ऑटोमेटिकली। आप इसे इंटरनेट से सर्च करके यहाँ पे इसे अपडेट भी कर सकते हैं अगर ये ओल्ड वर्जन का है तो। इसके बाद आपको यहाँ पे डिजेबल करने का भी ऑप्शन मिल जाएगा, सिर्फ इसे डिजेबल कर दीजिएगा ताकि ये काम ना करे। और अंतिम में जो ऑप्शन दिया गया है uninstall का, यहाँ से जैसे uninstall पे क्लिक करेंगे और उसके बाद ओके करेंगे तो आपका जो ये Driver है uninstall हो जाएगा। तो ये था तरीका दोस्तों किसी भी Driver को किसी भी Windows ऑपरेटिंग system से uninstall करने का। तो अगर आपको ये video पसंद आया तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई सुझाव या शिकायत हो तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले video में कुछ नई जानकारी के साथ। Thank you, धन्यवाद।